क्या आपको खुद का cloud kitchen खोलना है और पता नहीं कहाँ से शुरुआत करें, कौन सा स्टेप पहले ले, किस चीज़ को पहले करे जिससे आप आपका खुद का cloud kitchen खोल सके? अगर आपको cloud kitchen खोलने में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है तो ये वीडियो अंत तक देखें, क्योंकि ये वीडियो में आपको बहुत सारे ऐसे राज मालूम पड़ेंगे जिससे आप खुद का एक cloud kitchen खोल सके। मेरा नाम GOPAL KAMATH है और मैं एक रेस्टोरेंटर हूँ और फाउंडर हूँ गेट योर restaurant का, जहाँ पे हम आपको सिखाते हैं कि खुद का food business, cloud kitchen या कोई भी टाइप ऑफ food business कैसे चालू करें। आ, मेरा यूट्यूब चैनल है जिसका नाम है गेट योर restaurant और फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम है, प्लीज़ फॉलो कीजिए, लिंक्स डिस्क्रिप्शन में है। तो चलिए बढ़ते हैं आज के बहुत ही इम्पोर्टेंट महत्वपूर्ण टॉपिक के यहाँ पे कि आप cloud kitchen कैसे चालू कर सकते हैं। सो, सबसे फर्स्ट जो सबसे पहला पॉइंट जो आपको ध्यान में रखना है जब भी आपको खुद का cloud kitchen चालू करना है, वो है चूजिंग योर टारगेट मार्केट। आपके पास cloud kitchen में पॉसिबिलिटी है कि आप कई सारे चीज़ें कर सकते हैं। आप मॉर्निंग ब्रेकफास्ट दे सकते हैं, आप सिर्फ चाय दे सकते हैं, ब्रंच दे सकते हैं, लंच दे सकते हैं, इवनिंग स्नैक्स दे सकते हैं, डिनर दे सकते हैं। आप स्नैक्स में स्पेशलिटी कर सकते हैं, बिरयानी में स्पेशलिटी कर सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें आप कर सकते हैं। बट एक सच ये भी है कि, है कि आप सारी चीज़ें नहीं कर सकते, क्योंकि आपको कोई भी एक चीज़ में स्पेशलाइज करना पड़ेगा। कोई भी आप सक्सेसफुल cloud kitchen देखिए, वो एक स्पेसिफिक टारगेट क्लाइंटेल के पीछे जाती है और एक स्पेसिफिक ग्रुप ऑफ पीपल को पकड़ के उनके पीछे उनको खाना ऑफर करके वो अपना मुनाफा बनाती है। तो सबसे पहले आप आपका टारगेट क्लाइंटेल या टारगेट मार्केट चूज कीजिए। सेकंड इज कौन से टाइप का खाना आपको देना है वो आपको चूज करना बहुत ज़रूरी है। बहुत बार क्या होता है कि जो cloud kitchen या जो बिजनेस चालू करते हैं उनको पता ही नहीं रहता कि सामने वाले कस्टमर को क्या चाहिए। इसके लिए सबसे फर्स्ट टारगेट क्लाइंट या टारगेट मार्केट चूज करें और सेकंड उस टाइप ऑफ टारगेट मार्केट के लिए जो चाहिए वो फूड आप दें। अगर मान लीजिए आपने ऑफिस गोअर्स को चूज़ किया है तो उनके लिए आप थाली या फिर फूड कॉम्बो पैकेज लॉन्च कर सकते हो, चाइनीज़ लॉन्च कर सकते हो, इंडियन लॉन्च कर सकते हो, स्काई इज द लिमिट. लेकिन वो फाइनल करना आपको बहुत ज़रूरी है, अदरवाइज आप क्लूलेस रहोगे। तीसरा इज आपको खुद का एक कॉम्बो, विनिंग कॉम्बो या इरिजिस्टिबल ऑफर क्रिएट करना बहुत ज़रूरी है। कौन सी एक चीज़ है जो आप मार्केट में ऑफर करो तो मार्केट वाले या कस्टमर आपके इनिशियल ट्राई के लिए आप यूज़ कर सके, उसको हम लोग यूएसपी बोलते हैं, यूनिक सेलिंग प्रपोजिशन। तो आपका एक पर्टिकुलर डिश या एक पर्टिकुलर क्यूजीन जो सामने वाले को बहुत पसंद आए, ऐसा आपने क्रिएट करना चाहिए और वो मार्केट में उनके सामने प्रस्तुत करना चाहिए ताकि वो उसको अंडरस्टैंड कर सके और वो उसको ऑर्डर कर सके। चौथा है प्लानिंग योर फाइनेंसेस। ये फोर्थ पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये एक पॉइंट के वजह से बहुत सारे बिजनेसेस नुकसान में आते हैं या फिर बंद करना पड़ता है। आपको आपके फाइनेंसेस, आपका वेंडर पेमेंट, सबसे पहली बात तो आप जब भी एक cloud kitchen बनाते हैं तो बहुत ही कम पैसे में बनाना बहुत ज़रूरी है। अगर आप बहुत सारा पैसा उसमें डालेंगे तो आपको रिकवरी के लिए उतना ही टाइम लगेगा और उसका लोड, जो वो लाइबिलिटी का लोड है, वो आपका डे टू डे फाइनेंसेस पे आने का बहुत, आने की बहुत संभावना है। तो planning your finances is very very important. आपका प्रोजेक्ट कॉस्ट, उसके बाद आपका वर्किंग कैपिटल, उसके बाद आपका मार्केटिंग कॉस्ट, आपका डे टू डे फाइनेंसेस, ये सब बहुत ही इंटरलिंक्ड होता है और ये अगर आप बराबर प्लान नहीं करेंगे तो आपको बहुत ही दिक्कत आ सकती है। फिफ्थ पॉइंट यह है कि आपके पास एक स्ट्रांग टीम होना बहुत ज़रूरी है और स्ट्रांग टीम होने के लिए ना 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 कि आप पैसे से उनको मतलब फाइनल सैलरी दे के उनको आपके साथ जोड़ सकते हैं, बट आप एक आपका एक ब्रांड जब भी बनता है तो ब्रांड के साथ में उनको लेके जाने का आपका इंटेंशन होना चाहिए। इसके लिए टीम वर्क का होना बहुत ज़रूरी है। हमारा ये cloud kitchen सिर्फ एक आदमी से नहीं चलने वाला, इसके लिए आपको एक स्ट्रांग टीम चाहिए। उस स्ट्रांग टीम को हमेशा मोटिवेट करते रखना चाहिए। You should treat them like a family और उसके बाद ही वो आपके साथ आके आपको अच्छे से अच्छा सपोर्ट देंगे, डे टू डे आपका प्रोडक्शन में आपको मदद करेंगे और ये ब्रांड स्ट्रांग होगा। सिक्स्थ पॉइंट है कंटिन्यूअस प्रमोशन स्ट्रैटेजी। आपने कंटिन्यू आपके फूड का प्रमोशन करना बहुत ज़रूरी है। गए दिन जब भी आपका सिर्फ एक ही होटल था और लोगों को लोगों के पास कोई ऑप्शन नहीं था, अभी बहुत सारे आउटलेट्स, बहुत सारे क्लाउड किचन्स, बहुत सारे फूड बिजनेसेस, बहुत सारे restaurants मार्केट में अवेलेबल है और इन सब इन सब के साथ आप एवरी डे कॉम्पीट कर रही है वो पर्टिकुलर ऑर्डर के लिए। तो आपको आपका जो फूड है वो आपके लोगों के सामने रखना बहुत ज़रूरी है और वो ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक एडवर्टाइजिंग से आपको करना पड़ेगा। उसके लिए आपको खर्चा करना पड़ेगा। बहुत बार मैंने देखा है मेरे कोचिंग प्रोग्राम में या फिर मेरे जो स्टूडेंट्स होते हैं या फिर बाकी के कोई होटल ओनर्स होते हैं, उनको सिंस वो कॉस्ट कटिंग मोड में होते हैं, जब भी उनको बिजनेस करना होता है, वो मार्केटिंग या फिर एडवर्टाइजिंग को भी एक कॉस्ट समझते हैं। मार्केटिंग या एडवर्टाइजिंग ये हमेशा और या प्रमोशंस ये हमेशा आपका इन्वेस्टमेंट होता है, क्योंकि आप आपकी जो आपका जो प्रोडक्ट है वो लोगों के सामने लेके जा रहे हो। ज़रूरी नहीं है कि वो आज ही आपको ऑर्डर देगा, कल ही आपको ऑर्डर देगा, वो दो महीने बाद ऑर्डर दे सकता है, वो एक महीने बाद ऑर्डर दे सकता है, बट उनके पास पहुंचाना, आपका नाम पहुंचाना बहुत ज़रूरी है। तो ये जो छः चीज़ें हैं, ये छः चीज़ें आप अगर प्रॉपरली करें तो आपका खुद का cloud kitchen आप सक्सेसफुली लॉन्च कर सकते हैं और उसको प्रॉफिटेबली रन कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो ज़रूर इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मेरा यूट्यूब चैनल, अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पे हैं तो आप यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और आपके फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और किस टॉपिक पे आपको ज़्यादा नॉलेज आप लेना चाहेंगे ताकि मैं वो टॉपिक आपका कमेंट पढ़ के वो वीडियो बना सकूं। और सबसे मेन और इम्पोर्टेंट चीज़ है कि अगर आपको खुद का फूड बिजनेस, आपको खुद का फूड बिजनेस बनाना है तो ज़रूर ये वाले लिंक पे जाके W W W dot Gopal Kamath dot in पे जाके मेरा कोचिंग प्रोग्राम देखिए। मैं एक कोचिंग प्रोग्राम रन करता हूँ जहाँ पे आपके जैसे लोग जिन्हें खुद का फूड बिजनेस स्टार्ट करना है उनके साथ में, उनके लिए मैंने एक स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस बनाया हुआ है, वीडियो प्रोग्राम है। अलॉन्ग विथ उसके साथ में मैं हर वीक लाइव आता हूँ और आपके one on one question solve करता हूँ। तो ये कोचिंग प्रोग्राम जो है वो ये वाले लिंक पे अवेलेबल है, W W W dot Gopal Kamath dot in. जाइए और इसे देखिए, अगर आपको पसंद आए तो ज्वाइन कीजिए और हम फिर कोचिंग प्रोग्राम के लाइव सेशन में मिलेंगे। This is a life time access, ये लाइफ टाइम एक्सेस कोर्स है और फी एकदम नॉमिनल है, कृपया करके वो देखिए। और अगर आपको और इंटरेस्ट है इन इन चीज़ों से जानने में तो मेरे वीडियोस देखते रहिए, कोचिंग प्रोग्राम ज्वाइन कीजिए, मेरे वीडियोस देखते रहिए और एक दिन आपका खुद का फूड बिजनेस आप बना पाएंगे। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ऑल द बेस्ट. मेरा नाम।